नमस्ते, आज के इस वीडियो में हम विशेषण के बारे में जानेंगे। विशेषण का अर्थ होता है विशेषता बताने वाला। संज्ञा एवं सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्द ही विशेषण कहलाता है। विशेषण के प्रयोग से व्यक्ति या व्यक्ति का यथार्थ स्वरूप तो प्रकट होता है, साथ ही भाषा की प्रभावशीलता भी बढ़ जाती है। और विशेषण हमेशा क्या है, संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है। तो विशेषण शब्द के इसी अर्थ को ग्रहण करते हुए आज हम इसकी परिभाषा पढ़ेंगे। तो आइए इसकी परिभाषा पढ़ते हैं। ऐसे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे हम विशेषण कहते हैं। विशेषण जिस शब्द की विशेषता बतलाता है वह शब्द विशेष्य कहलाता है। जैसे उदाहरण है यहाँ, नीला आकाश, छोटी पुस्तक एवं भला व्यक्ति में नीला, छोटा एवं भला शब्द विशेषण है तथा आकाश, पुस्तक एवं व्यक्ति है वो विशेष्य है। तो विशेष्य किसे कहेंगे? विशेष्य उसे कहते हैं जो संज्ञा की विशेषता बता रहा हो। इसमें व्यक्ति है वो क्या है, संज्ञा है, यानी संज्ञा की विशेषता बताई जा रही है कि वो भला व्यक्ति है। तो व्यक्ति संज्ञा की विशेषता बताई जा रही है तो ये विशेष्य हो गया। और इसकी विशेषता क्या है कि ये भला व्यक्ति है तो ये भला है वो विशेषण हो गया है। जैसे आकाश ये संज्ञा है और इसकी विशेषता बताई जा रही है कि ये नीला है इसलिए ये विशेषण है। तो यहाँ मैंने, आप देखेंगे मैंने यहाँ दो चीजों का प्रयोग किया है, संज्ञा और सर्वनाम। तो संज्ञा और सर्वनाम वे शब्द होते हैं जो संज्ञा के जगह प्रयोग किए जाते हैं। संज्ञा जो कार्य करती है वही कार्य कौन करता है, सर्वनाम द्वारा किया जाता है। तो ऐसी स्थिति में अगर विशेषण शब्द संज्ञा की विशेषता बताएगा तो संज्ञा की जगह पर प्रयोग होने वाले सर्वनाम शब्द भी उनकी भी विशेषता बताएगा। जैसे एक अन्य उदाहरण हम पढ़ेंगे और जानेंगे कि विशेष्य और विशेषण कैसे लिखते हैं। वैष्णवी बहुत सुंदर है। वैष्णवी यहाँ कौन है, संज्ञा है और उसका गुण बताया जा रहा है कि वो बहुत सुंदर है। और मैंने बताया था कि संज्ञा की विशेषता बताई जा रही हो उसे विशेष्य कहते हैं। तो यहाँ संज्ञा वैष्णवी की विशेषता बताई जाए और इसकी विशेषता क्या बताई जा रही है कि ये सुंदर है, तो ये विशेषण बन गया है। जैसे आज बहुत अधिक गर्मी है, तो इसमें क्या है, गर्मी है वो क्या है, संज्ञा है, यानी ये विशेष्य बन गया क्योंकि गर्मी की विशेषता बताई और इसकी विशेषता बताई जा रही है कि बहुत ज्यादा गर्मी है, अधिक गर्मी पड़ रही है, तो ये क्या बन जाएगा, विशेषण।
ऐसे ही अब हम विशेषण के प्रकार पढ़ेंगे। विशेषण के पांच प्रकार के होते हैं। नीचे देखिए, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक, संकेतवाचक और व्यक्तिवाचक। सबसे पहले गुणवाचक की परिभाषा पढ़ेंगे। ऐसे शब्द जो किसी संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, रूप, रंग, आकार, स्वभाव अथवा दशा का बोध कराते हैं, उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। यानी कि गुणवाचक यानी कि ये गुणों को बताता है। किसी संज्ञा है, यानी कि एक व्यक्ति बहुत अच्छा है तो व्यक्ति संज्ञा है और बहुत अच्छा है, ये उसकी विशेषता बता रहा है, उसका गुण बता रहा है, तो वो गुणवाचक संज्ञा हो जाती है। जैसे पुराना कमीज, काला कुत्ता, यानी मान लीजिए वह काला कुत्ता है तो क्या है, ये उसकी विशेषता बता रहे हैं, गुण भी बता रहा है उसका। मीठा आम आदि, ये सब किस क्या है, गुण बता रहे हैं, तो ये गुणवाचक विशेषण है। आगे बढ़ेंगे, संख्यावाचक विशेषण। संख्यावाचक विशेषण यानी हमें नाम से पता चल रहा है ये किसी चीज की संख्या बता रहा हूँ। ऐसे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की निश्चित और अनिश्चित संख्या, कम या गणना का बोध कराते हैं, वे संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। यानी कि संख्यावाचक विशेषण है वो किसी वस्तु के निश्चित और अनिश्चित संख्या का हमें बोध कराते हैं। यह भी दो प्रकार के होते हैं, निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चयवाचक संख्या, अनिश्चयवाचक। अब निश्चित संख्यावाचक में उदाहरण जैसे कि एक, दूसरा, तीनों आदि, यानी इसमें निश्चित संख्या बताई जा रही है कि एक है, दो है, तीन है, चार है, हमें संख्या पता चल रही है। अनिश्चयवाचक संख्या में क्या है, कई, कुछ, बहुत आदि, यानी अनिश्चित है, हमें कुछ पता नहीं चल रहा है कि कितनी संख्याएं हैं। निश्चयवाचक में तो हमें पता चल रहा है कि एक, दो, तीन, चार इतनी संख्याएं, लेकिन इसमें कुछ पता नहीं चल रहा है, तो ये अनिश्चयवाचक संख्या। अब है परिमाणवाचक। ऐसे शब्द जो किसी वस्तु, पदार्थ या जगह की मात्रा, तौल या माप का बोध कराते हैं, वे परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। इसके दो उपभेद हैं, निश्चित परिमाणवाचक जैसे कि दो लीटर, पाँच किलो आदि, क्योंकि ये एकदम हमें पता चल रहा है माप का कि ये इतना है। अनिश्चित परिमाणवाचक जैसे थोड़ा, बहुत, कम, ज़्यादा, संख्यावाचक की तरह ही परिमाणवाचक है, इसमें भी दो है और इसमें भी दो है, तो इसमें भी थोड़ा बहुत कम हमें पता नहीं चल रहा है कितना है। अब है संकेतवाचक। ऐसे शब्द जो सर्वनाम है किंतु वाक्य में विशेषण के रूप में प्रयुक्त हो रहे हैं, यानी ये सर्वनाम है लेकिन विशेषण के रूप में, यानी कि किसी की विशेषता बता रहे होते हैं, अर्थात संज्ञा की विशेषता प्रकट कर रहे हैं, वे संकेतवाचक विशेषण कहलाते हैं। चूंकि मूल रूप में ये सर्वनाम है इसलिए ये विशेषण सार्वनामिक विशेषण भी कहलाते हैं। जैसे उदाहरण देखेंगे, इस गेंद को मत फेंको, उस पुस्तक को पढ़ो, कोई सज्जन आए हैं। उन वाक्यों में इस, उस तथा कोई शब्द है वो क्या है, संकेतवाचक विशेषण है, क्योंकि ये उस व्यक्ति की ओर संकेत कर रहे हैं। इस, उस, कोई, तो ये क्या है, संकेत कर रहे हैं। अगला है और अंतिम है व्यक्तिवाचक विशेषण। व्यक्तिवाचक विशेषण के बारे में पढ़ेंगे। ऐसे शब्द जो मूल रूप से व्यक्तिवाचक संज्ञा है किंतु वाक्य में विशेषण का कार्य कर रहे हैं, यानी विशेषता बता रहे हैं, उन्हें व्यक्तिवाचक विशेषण कहते हैं। यथापि ये स्वयं संज्ञा शब्द है, क्योंकि पता व्यक्तिवाचक है तो व्यक्ति यानी ये संज्ञा ही है, पता चल रहा है हमें, किंतु वाक्य में अन्य संज्ञा शब्द की विशेषता बता रहे हैं, जैसे कि बनारसी साड़ी, कश्मीरी सेब, बीकानेरी भुजिया आदि। तो यहाँ क्या है, बनारसी, कश्मीरी ऐसे ही संज्ञा शब्द हैं जो यहाँ विशेषण के रूप में प्रयुक्त हुए हैं और ये इनकी विशेषता बता रहे हैं। तो उम्मीद है आपने ये सारे समझ लिए हैं। धन्यवाद।